अक्सर किसी शो के लिए सिर्फ दो शब्द होते हैं हमारे पास, अच्छा या बुरा, बट फिर आती है एक तीसरी कैटेगरी, वो जिसके लिए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में लिखा हुआ सब कुछ कम पड़ जाता है। ये कब होता है? जब स्क्रीन पर दिखाई गई चीजें हमें खुद की याद दिलाएं। मैथ्स में पढ़ा होगा पैरेलल लाइंस, जो एक दूसरे की हूबहू हमशक्ल होती हैं। बस ये सेम क्वालिटी ना दोस्त आपको मिलेगी kota factory में। एक ऐसी web series जिसमें एंटरटेनमेंट है या नहीं, इसका आंसर अलग अलग हो सकता है, वो लोगों पर डिपेंड करेगा, लेकिन सच ट्रुथ वो हंड्रेड परसेंट मिलेगा। season 2 का review सिर्फ एक लाइन में, शो है बिल्कुल इजी, दिमाग की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन इमोशंस वाला मीटर वो परमानेंट भागदौड़ करेगा। कहानी वहीं से रिज्यूम हुई है जहां पे लास्ट टाइम पॉज बटन दबाया गया था। कोटा की गलियां विद हजारों फाइटर्स जो लगे हैं अपनी अपनी लड़ाई में, दुश्मन सबके अलग हैं बट जीत का प्राइस सेम, IIT. देखो पिछले बार फोकस था कोटा पे, इस बार सेंटर में है फैक्ट्री। पूरा प्रोसेस डिटेल बाय डिटेल समझाया जाता है that IIT का सपना कैसे एक बिजनेस बन गया है। अपने प्यारे सबके दुलारे jeetu bhaiya जो लास्ट टाइम थे सपोर्टिंग रोल में, इस बार kota factory की ड्राइविंग स्टीयरिंग इनके हाथ में है। स्टूडेंट्स के चैलेंजेस इन कोटा, इसके बारे में सब बातें करते हैं बट इग्नोर हो जाते हैं टीचर्स। उनकी भी एक अलग रेस है, नेक्स्ट लेवल का कंपटीशन, जिसको हाईलाइट करने की जिम्मेदारी है jeetu bhaiya की। बेसिकली इस वाले सीजन को समरी के फॉर्म में बोलोगे तो पूरा शो तीन एफ के अराउंड घूमता है। एफ फॉर फियर, डर जो सबको लगता है, स्टूडेंट्स भी एंड टीचर्स भी दोनों इसके शिकार हैं। Then F for friends, दोस्त जो कोटा में आसमान से गिरते वक्त पैराशूट की तरह है, लाइफ सेविंग। पूरा का पूरा प्लेन क्रैश हो जाए लेकिन ये साथ कभी नहीं छोड़ते। और लास्ट वाला है एफ फॉर फैमिली। शो में एक डायलॉग है, आईआईटी सिर्फ एक बच्चा नहीं उसका पूरा परिवार देता है। इसको सुन के जो आपने फील किया वो स्टेज बाय स्टेज शो में देखने को भी मिलेगा। डायरेक्ट क्वेश्चन, शो कैसा है, डायरेक्ट आंसर पिछले सीजन से दो कदम आगे। रीजन, क्योंकि मेकर्स के पास है एक खतरनाक एडवांटेज। एक्चुअली वो जानते हैं कि ऑडियंस किस कैरेक्टर से क्या एक्सपेक्ट करती है, जबकि पिछले बार सब कुछ नया था, रिस्क लेना पड़ा। बट इस बार तो जो लोग देखना चाहते हैं वही चीज और ज्यादा दिखाई गई है। इससे होता यह है दैट आप खुश हो जाते हो, दिमाग बंद एंड दिल चालू ऑटोमेटिकली। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इस सीजन में लास्ट टाइम के कंपैरिजन स्पेशल है क्या, क्या अलग है बॉस? आंसर दो दो हैं। पहला, बाल मुकुंद मीना, कंफ्यूज हो गए, ये बंदा तो लीड में भी नहीं है, फिर शो का एक्स फैक्टर कैसे बन गया? Because ये कोटा में रिप्रेजेंट कर रहे हैं मुझे और आपको। स्क्रीन पे इनको देखना जैसे मानो मिरर के सामने खड़े होकर खुद से आंखें मिलाना। इनके थ्रू शो में वो टॉपिक्स छेड़े जाते हैं जिनको फेस हम सब ने किया है लेकिन बताया आज तक किसी को नहीं। इवन सेक्सुअल मैच्योरिटी जैसा डार्क सीक्रेट जो सोसाइटी में पर्दों के पीछे बंद रहता है उसको भी एक्सपोज कर दिया गया है in a very sensible manner. अजीब भी नहीं लगेगा और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी हो जाएगा। Second reason, Shivangi the legend, जिंदगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए सुना होगा, ठीक वैसा काम किया है इन्होंने। इनके कैरेक्टर का स्क्रीन टाइम लंबा भले ही ना हो लेकिन इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा है। kota factory का जो dark black and white theme है, अगर उससे अलग कोई एक इंसान चल रहा है तो वो ये बंदी है। एक्चुअली ये किस सीन में कैसे रिएक्ट करेंगी आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। वो surprise factor with straight forward attitude, एकदम अलग टाइप की एनर्जी फील होगी। ये सब तो बात हो गई उसकी जो स्क्रीन के सामने है एंड हम उसकी तारीफ में लगे हुए हैं, बट इस शो के रियल हीरोज मास्क के पीछे हैं। राइटर्स जिन्होंने kota factory को बना दिया है कभी ना भूलने वाला एक्सपीरियंस। कन्वर्सेशंस हर पॉइंट पर लिखी गई हैं कुछ इस तरह से जैसे मानो कोई फिल्म या शो नहीं, हम रियल लाइफ सीसीटीवी फुटेज देख रहे हैं कोटा का।
ये जो tvf है ना, ये बॉलीवुड फिल्मों की तरह पॉपुलैरिटी एंड पैसे वाली लीग में भाग ही नहीं रहा है। इनका सक्सेस फॉर्मूला सिंपल है, इमोशंस। पब्लिक को एक ऐसा शो देना जो लाइफ टाइम याद रहे। दस साल बाद भी कोई kota factory का नाम ले तो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर किए बिना ना रह पाओ। ये है tvf का सिंपल गोल। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल jeetu bhaiya एंड उनके स्टूडेंट्स के बीच में जो रिलेशनशिप है उसके थ्रू शो के मेकर्स आपको टाइम ट्रेवल कराएंगे एंड ले जाएंगे वापस खुद के स्कूल डेज में। अच्छा या बुरा, हम सबका एक्सपीरियंस है टीचर्स के साथ जो आंखों के सामने फ्लैशबैक की तरह घूमता रहेगा पूरे टाइम इस शो को देखते हुए। ये है tvf का magic, real life equals to real life. वैसे मैजिक से याद आया, kota factory आप भले ही भूल जाओ बट jeetu bhaiya द जादूगर का जो कैरेक्टर क्रिएट किया है season 2 में वो लाइफ टाइम साथ रहने वाला है, गारंटी है मेरी। सब बताते हैं बट jeetu bhaiya फील करवाते हैं। ये डायलॉग है शो में जो परफेक्ट तरीके से एक्सप्रेस करता है हमारे इमोशंस को टूवर्ड्स जीतू जी। एक तो जितेंद्र कुमार की one of the best acting performance by any Indian actor, उस पर राइटर्स के पेन से निकले deep and meaningful one liners. Kota Factory सिर्फ इन दो चीजों के लिए देख लो, दिल खुश हो जाएगा। एक कमाल की चीज और है जो पिछले साल थोड़ा अंडररेटेड रह गई थी, kota factory का म्यूजिक। बॉस हर एपिसोड का एंड एक गाने के साथ होगा एंड उसके लिरिक्स लिखे गए हैं कुछ इस तरह से कि वो आपको पूरे एपिसोड में क्या हुआ सिर्फ पांच मिनट में याद दिला देंगे। अलग लेवल की क्रिएटिविटी है ये। बच गई कास्टिंग तो बॉस tvf जहां लिखा होता है वहां किस एक्टर को किस कैरेक्टर में डालना है, इस प्रोसेस पे सवाल उठाना किसी पाप से कम नहीं है। kota factory में कैरेक्टर्स को देखकर लगता है ऐसा जैसे इनको सामने बिठाकर इनके हिसाब से एक एक रोल को लिखा गया है। फ्रॉम पांडे जी टू jeetu bhaiya, किसी और इंसान को इनकी जगह इमेजिन करना असंभव है। एक्टर्स को फेमस तो बॉलीवुड भी कर सकता है बट कैरेक्टर्स को फेमस करना वो tvf का टैलेंट है। तो बॉस मेरी तरफ से kota factory season 2 को पांच में से पांच स्टार्स। एक स्टार तो पावरफुल एंड रिलेटेबल राइटिंग के लिए खुद की जिंदगी दोबारा जी ली ऐसा लग रहा है। एक स्टार पढ़ाई के बारे में शो बनाकर पढ़ाई के अलावा बाकी सब चीजों को दिखाना, इसके लिए चाहिए दिमाग, क्रिएटिविटी ऑफ tvf। एक स्टार IIT ही क्यों, ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिनके जवाब शायद रियल लाइफ में भी ना मिले हमें, and IIT is a dirty business the real truth. ये दो चीजों को स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल के साथ सिर्फ दिखाया नहीं समझाया जाता है, वो भी only in thirty minutes. Screen play एकदम टाइट एंड परफेक्ट है। एक स्टार फॉर jeetu bhaiya, ये तो बनता है बॉस, इनका कैरेक्टर लिखा गया है विद सच्चे emotions and honest conversations. Plus Jitendra Kumar की एक्टिंग वो है बिल्कुल raw and natural. Real life में आईआईटीएन होने का सही फायदा उठाया है इन्होंने। और लास्ट एक स्टार स्टूडेंट्स इन कोटा के साथ साथ टीचर्स इन कोटा इस हिडन टॉपिक को पूरी तरह एक्सपोज मारने के लिए, जिसपे किसी का ध्यान नहीं गया उसमें tvf ने पीएचडी कर डाली, समथिंग यूनिक एंड डिफरेंट। चलो अभी review को साइड करो, go and watch this series तुरंत के तुरंत फटाफट। It's more than just a show, तुम्हारी रियल लाइफ को इजी बना देंगे ये पांच एपिसोड्स, आई प्रॉमिस। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.